अब हम देखेंगे इंफलेशन के बारे में इंफलेशन क्या होता है इंफलेशन कितनी तरह का होता है तो ध्यान से देखिएगा यह है RRBPO का part 26 तो दोस्तों एक बाद फिर से जो लोग interview classes join कर चुके हैं प्लीज अपना account login करके वीडियो देखिए और पूरी वीडियो interview को देखने के लिए आप लोग भी video के description box में लिंक दिया हुआ है हमारे interview classes join कर सकते हैं एक बार interview classes आप join कर लेंगे सिर्फ 199 रुपीज में पूरे interview की हम preparation करा रहे हैं तो आप अपना account login करेंगे ऐसे account login करेंगे जब account login करेंगे तो दोस्तों click here to download complete book for interview preparation यह PDF पूरी पढ़ लीजेगा बहुत important है डाउनलोड करने में कोई issue आ रहा है तो please paste को reload करेंगा refresh करेंगा यह PDF डाउनलोड करेंगा 150 pages की है बहुत helpful है और यह वो सारी वीडियो स्टार्टिंग से हैं जो आपको देखने को मिलेंगे यह सारी वीडियो यहाँ पर देखने को मिलेंगे साथ में जो हम daily वीडियो अपलोड कर रहे हैं वो भी फुल लेंथ वीडियो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे चलिए अब हम देखते हैं अपना topic inflation क्या है और कितने type के inflation होते हैं तो inflation है क्या है inflation हिंदी में महगाई ठीक है महगाई क्या है सब को पता होगा I think कि inflation actually होता क्या है देखिए inflation को define करने के लिए अलग-अलग economics ने अलग किज़े बताई ठीक है कुछ ने बोला inflation मतलब है rise in supply of money in market ठीक है किसी ने बताया rise of cost of goods and services and services ठीक है तो किसी ने ये बोला कि market में जब money की supply बढ़ जाती है उसे हम inflation बोलते है और किसी ने ये बोला कि जब goods and services offer कर रही है एक country उसकी जब price बढ़ जाती है, cost बढ़ जाती है उसे हम inflation बोलते है तो actually ये दूनों बात ही सही है ठीक है मैंने आपको monetary policy की वीडियो में ये बताया था कि चीजे घटी बढ़ती कैसे है महगाई घटी बढ़ती कैसे है या RBI महगाई को कैसे कंट्रोल करती है RBI कैसे कंट्रोल करती है RBI मार्केट में पैसे का flow रोब के कम करके ज़्यादा करके ही महगाई को घटाती और बढ़ती है क्यूं परहिए जब आपके पास पैसे ही नहीं होंगे आप सामान खरीदो गया तो इसके लिया पास पैसे होने चाहिए ठीक है अभी क्या हुआ था अभी भी है वैसे onion का price बहुत ज़दा बढ़ गया था तो प्राइस कैसे कामाता है दो option है या तो आपके पास पैसे कम हो जाए ठीक है आपके पास जब पैसे ही नहीं होंगे तो आप प्याज खरीद होगे कैसे और जब आप खरीद होगे नहीं तो मतलब इसका सीधे ही हुआ कि demand हो जाएगी कम demand कम हो गई तो दुकानदार क्या करेगा भाई कोई ले ही नहीं रहा है प्याज खराब हो जाएगा इससे अच्छा कम दामों पर बेज दिया जाए price down हो गई तुरंत अगर demand कम हो गई आपके पास पैसे ही नहीं है तो फिर आपकी जो price है वो गिर जाती है दूसरा option यह है कि supply बढ़ा दीजे अगर supply बढ़ा दीगी जितनी नीड है उतनी supply बढ़ा दे तो भी महकाई जो है मेलज हो जाएगी तो अक्चुनी पैसे से कंट्रोल था किसी चीज की बहुत सस्ती कीमत है माल लेते है potato की कीमत 2 rupees केजी लेकिन अगर इससे market में पैसा बढ़ा दिया जाए लोग के पास पैसा बढ़ जाएका तो वो लोग खुब मात्रा में potato खड़ी देंगे अब जिदनी नीड नहींगे उससे ज़्यादा भी खड़ीद लेंगे ठीक है तो ultimately पैसा से डिफाइन होता है ठीक है कितना पैसा है आपके पास इस चीज़ से डिसाइड हो जाता है कि इंफ्लेशन कितना हो जा ठीक है तो महंगाई क्या है यह सब लोग समझ गये होंगे कि महकाई से inflation rate से ये भी decide होता है कि कोई देश है उसकी inflation rate वहाँ का क्या है yearly तो उससे ये decide हो जाता है या उससे ये पता से जाता है कि market पैसा कितना भीजा जा रहा है उस देश के पास पैसा किस growth rate से बढ़ रहा है पैसा ठीक है अगर बहुत जिदा currencies प्रिंट कर देंगे जैसा कि मैंने एक वीडियो में बताया कि आपके क्यों बहुत से currencies नहीं प्रिंट करती है तो फिर महकाई बहुत बढ़ जाएगी देखिए अब बात किजाए अगर types of inflation की ठीक है फर्स्ट होता है creeping inflation creeping inflation किसी भी कंट्री के लिए बहुत अच्छा होता है जहाँ पर महंगाई की दर 0 से 3% पर एनम बढ़ रही है जहाँ पर महंगाई दर 0 से 3% के बीच है उस inflation को हम कहेंगे creeping inflation जहाँ पर नहाँ आट झाल झाल